नमस्कार दोस्तों, आप सभी का अपने YouTube channel Asha study point पर स्वागत है। PET_2023 पेपर की दृष्टि से दोस्तों आज हम लोग Practice_set_3 पर चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। Reasoning के जो आपके क्वेश्चन आने हैं उनकी संख्या है आपकी पाँच। तो चलिए उन्हीं पाँच क्वेश्चनों पे चर्चा करते हैं। ये होगा आपका set number three. Set number one two already upload किया जा चुका है चैनल पे, आप उन्हें भी देखिएगा। तो चलिए पहले प्रश्न में देखते हैं क्या कहा गया। पहले प्रश्न में कहा गया है दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द को चुनिए। यानी हमें क्या करना है, विषम शब्द को चुनना है। ऑप्शंस होंगे आपके पास चार। पहला ऑप्शन है आपका जिंक, दूसरा है आपका कांस, तीसरा है आपका रजत और चौथा है आपका प्लेटिनम। अब जब भी इस तरीके का कोई क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है दोस्तों, तो सबसे पहले याद रखिए कि यहाँ पे धातु के बारे में जानना चाहता है, मेटल के बारे में। आपको पता है जो जिंक है और रजत है और आपका प्लेटिनम है, ये सभी क्या है, मेटल यानी धातु हैं। और जो कांस है ये आपका मिश्र धातु है। मिश्र धातु से हमारा तात्पर्य होता है जो दो धातुओं से मिलकर बने होते हैं उन्हें मिश्र धातु कहते हैं। कांसे के बारे में बात करते हैं तो यहाँ से क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कांसा किसका मिक्सअप है, यानी किन दो धातुओं से मिलकर बना हुआ, तो कॉपर और टिन से मिलकर आपका बना हुआ है। इसी वजह से आंसर आपका बी वाला अलग हो जाएगा। बाकी सभी क्या हैं, धातुएँ हैं, जबकि ये क्या है आपकी मिश्र धातु है। तो ये है दोस्तों पहले क्वेश्चन का आंसर। आइए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न में आपसे कहा गया है कथन है आपका और उसके बिहाफ पे निष्कर्ष निकालना है, या न्याय निगमन का है, डायग्राम बनाना होगा इसमें। कहा गया आपसे कुछ चाबियाँ ताले हैं, कुछ ताले संख्याएँ हैं, कुछ ताले संख्याएँ हैं सभी संख्याएं अक्षर हैं, सभी संख्याएं अक्षर हैं। सभी अक्षर शब्द हैं, सभी अक्षर शब्द हैं। इससे संबंधित आपके पास निष्कर्ष दिए गए हैं। चलिए इधर ऐसा करते हैं, निष्कर्ष नीचे लिख लेते हैं, यहाँ डायग्राम बना देंगे। निष्कर्ष आपके पास दो हैं, निष्कर्ष फर्स्ट, निष्कर्ष सेकंड। फर्स्ट कहता है आपका कुछ शब्द संख्याएं हैं। दूसरा निष्कर्ष हमारा कहता है कुछ ताले अक्षर हैं, कुछ ताले अक्षर हैं। अब आपके पास जो निष्कर्ष दिए जाते हैं, मैंने आपसे कहा था ऑप्शन के जवाब कुछ इस तरीके से होंगे। ए में कहेगा आपसे निष्कर्ष पहला और दूसरा दोनों निकलते हैं। बी ऑप्शन पे आपसे कहा गया है कोई भी निष्कर्ष नहीं निकलता है, कोई भी निष्कर्ष नहीं निकलता है। फिर आपसे दिया गया आपका सी ऑप्शन, निष्कर्ष पहला निकलता है। डी ऑप्शन पे कहा गया है निष्कर्ष दूसरा निकलता है। ऑप्शन देख लीजिएगा किस ऑप्शन पे क्या दिया है। अभी जो समझना है वो दोस्तों हम लोग को इस प्रश्न को समझना है। तो चलिए इसका जो सबसे इजी प्रोसेस है वो आपका डायग्राम मेथड है। यानी जो भी आपके पास प्रश्न दिए गए हैं उसके अगर हम डायग्राम को अच्छे से बना लेते हैं तो हमारा क्या है आंसर सही आ जाता है। डायग्राम कैसे बनाएंगे और कैसे फाइंड करेंगे इसको आंसर को, सबसे बढ़िया तरीका सबसे इजी है। कुछ चाबियां ताले हैं तो आपको बनाना है। यहाँ पे देखिए ये वाला पार्ट आपका कुछ को प्रेजेंटेशन करता है, तो एक को बना दीजिए चाबी और दूसरे को बना दीजिए ताला, शॉर्ट में लिख लेते हैं। फिर कहा गया कुछ ताले संख्याएं हैं, तो कुछ ताले जो हैं आपके क्या हैं, संख्याएं हैं। इसका मतलब दोस्तों क्या है कि अभी चाबी भी हो सकता और नहीं भी हो सकता, तो इसका मतलब एक डायग्राम हमें और बनाना पड़ेगा, कुछ इस तरीके से बनाना पड़ेगा। इसको बनाना पड़ेगा चाबी, इसको बनाना पड़ेगा ताला और इसको बनाना पड़ेगा संख्या। अब क्या कहा गया है, सभी संख्याएं अक्षर हैं, तो सभी संख्याओं को आपको किसके अंदर रखना होगा, अक्षर के, तो अक्षर यहाँ हो जाएगा। फिर यहाँ पे भी आपको ऐसे ही बनाना है, ये वाला पार्ट क्या हो जाएगा आपका, अक्षर का हो जाएगा। अब फिर कहा गया सभी अक्षर शब्द हैं, इसका मतलब इसके ऊपर एक और हो जाएगा, ये आपका क्या बन जाएगा, शब्द बन जाएगा। और यहाँ पे फिर हमें ऐसे बनाना होगा, ये हो जाएगा आपका शब्द। अब जो आपका दोनों में कही गई बातें अगर दिखती हैं तो वही सत्य होती है। और किसी भी डायग्राम में दो या दो से अधिक भी डायग्राम बनते हैं, फिलहाल अभी यहाँ दो डायग्राम आप बनाएं क्योंकि आपको अभी सिखाना है, हमें पेपर की दृष्टि से आपको सही करना है, ठीक है। तो दोनों में जो दिखेगा पार्ट अगर वो कहा गया तो सत्य होगा। चलिए पहला कंक्लूजन यानी निष्कर्ष हमारा क्या कहता है, कुछ शब्द संख्याएं हैं। तो देखिएगा कुछ शब्द जो हैं वो संख्याएं हैं, तो ये वाला पार्ट देखिए शब्द का है और ये संख्या का। तो देखिए शब्द का कुछ भाग संख्या ने घेर रखा है, इसका मतलब क्या है, सत्य है। अब इसी को देखिए, इसमें ये संख्या का जो पार्ट है आपका कुछ भाग शब्द का ले रखा है, इसका मतलब पहला वाला आपका निष्कर्ष सही है। अब दूसरा देखते हैं, कुछ ताले अक्षर हैं, देखिए ये ताला है और ये आपका अक्षर है, ये वाला पार्ट देखिए कुछ भाग ले रहा है और यही सेम कंडीशन क्या है, आपसे कहा गया कुछ ताले अक्षर हैं, तो ताले वाला पार्ट यहाँ पे आपका अक्षर वाला भी इसी में छिपा हुआ, तो ये देखिए दोनों में सही है। यानी अगर हमें दोनों डायग्राम में कही हुई बातें सत्य दिखती हैं जितने भी डायग्राम, तो इसका मतलब वो निष्कर्ष सही होगा, यानी ये भी सत्य है। तो इसमें दोनों निष्कर्ष सही हो जाएगा आपका, पहला और दूसरा दोनों निकलता है, तो आंसर आपको ए लॉक करना होगा। आइए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। उम्मीद करता हूँ आप इन प्रश्नों को समझ पा रहे हैं अच्छे से। अभी क्या है कि एग्ज़ाम की दृष्टि को ध्यान में रखकर सारे सेट आपको हर टाइप के प्रश्न का प्रयास किया जाएगा, करा दिया जाए। बाकी चैप्टर्स आप देखते रहिए। आइए नेक्स्ट प्रश्न है आपका, कहा गया प्रश्न में कोडिंग डिकोडिंग का है। यदि किसी सांकेतिक भाषा में डायरेक्ट मैं कोड लिखता हूँ 256 लाल रंग चाक, ये आपका कोड कर दिया गया किसका, 256 का। फिर कहा गया 589 का कोड है हरा रंग फूल, हरा रंग फूल। नेक्स्ट कहा गया आपसे टू फोर फाइव का कोड है सफ़ेद रंग चाक, सफ़ेद रंग चाक। अब आपसे किसी का कोड पूछा होगा, मैंने ऐसा प्रश्न एक बार कराया भी था, आपने देखा होगा सेशन में, तो आप इसको अच्छे से बना पाएंगे। फिर से मैं कहना चाहूँगा दोस्तों, अगर आपने सेशंस नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में आप सारे सेशन वन बाई वन देखिएगा। आइए अब यहाँ पे देखिए पूछा क्या गया आपसे, सफ़ेद का कोड क्या होगा। आपसे पूछा गया सफ़ेद का कोड क्या होगा। ऑप्शंस आपके हैं चार, पाँच, आठ और दो मिला के। हमने आपसे कहा जब भी इस तरीके का आपसे प्रश्न पूछा जाएगा तो सबसे पहले ज़्यादा बार आने वाले शब्द का चयन करिए और उसकी कोडिंग फाइंड करिए कि कहाँ पे दी गई है। ठीक है, फिलहाल हमें सफ़ेद को निकालना है, तो देखिए सफ़ेद है कहाँ कहाँ। देखिए यहाँ पे सफ़ेद आपका है, अगर रंग और चाक को हम फाइंड कर दे तो सफ़ेद निकल जाएगा। तो देखिए रंग यहाँ पे है और चाक यहाँ पे है, रंग और चाक यहाँ पे, इसका मतलब दो ऐसे नंबर होंगे जो आपके क्या होंगे, कॉमन होंगे। तो देखिए यहाँ पे टू है, यहाँ पे भी टू है, यहाँ पे आपका फाइव है, यहाँ पे भी आपका फाइव है, इसका मतलब टू और फाइव को क्रॉस मार दीजिए, बच गया फोर, यानी सफ़ेद का कोड हमें चाहिए फोर, यानी टेन सेकेंड में आपको करवाना है हमें। और कैसे, मैंने फिर कहा आपसे, जब तक सेशन हमारे कंप्लीट सारे होंगे, आपके एग्ज़ाम जब तक आएगा तब तक आप ये सब सारी चीज़ें सीख जाएंगे। बस इतना सपोर्ट करिए, आप सारी वीडियो को देखते रहिए, उन मित्रों तक शेयर करिए जिनको इसकी आवश्यकता है, आपके छोटे भाई बहन जो भी हैं तैयारी में पिट के लगे हुए हैं, आ, मान लीजिए वो यहाँ पे नहीं है, नहीं पढ़ पाते हैं, कहीं पे भी हैं, तो उनको एक बार सेशन को शेयर करिए और उनसे बोलिए कि कंटिन्यूअस इनको देखें इस चैनल पे, और उम्मीद है मुझे कि चीज़ें समझ में आपको बहुत अच्छे से आएंगी। आइए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न में आपसे कहा गया है यदि पंद्रह अगस्त के बाद का दसवां दिन गुरुवार है, यदि पंद्रह अगस्त के बाद का दसवां दिन गुरुवार है तो इस महीने, तो इस महीने के पहले वाले महीने महीने का अंतिम दिन, का अंतिम दिन कौन सा होगा, अंतिम दिन कौन सा होगा। ये है आपका कैलेंडर का क्वेश्चन। चलिए ऐसे प्रश्न को देखिएगा ध्यान से कैसे करना हमें। आपसे प्रश्न में ये दिया गया है 15 अगस्त के बाद का 10वां दिन, इसका मतलब 15 प्लस 10 मिला के क्या हो जाएगा, आपको बताया गया 25 अगस्त को कौन सा दिन है आपका, गुरुवार है। अब देखिए आपसे प्रश्न आगे ना पूछकर पीछे जाने के लिए बोला है, इसके पहले महीने में पूछा गया, तो अगस्त से पहले क्या होता है आपका, जुलाई, और पूछा गया है अंतिम दिन कौन सा, इसका मतलब आपसे पूछा गया 31 जुलाई को कौन सा दिन रहा होगा, ये निकालना प्रश्न में। short trick समझिएगा, आपके 25 दिन अगस्त के एक दिन पीछे इसके हैं कितने, 26 दिन हैं, और हमने कहा आपसे कि जितना भी आपका डे होता है उसको 7 से भाग दीजिए, जो विषम दिन बचता है उससे आगे जाना है तो जोड़ते हैं, पीछे जाना है तो घटाते हैं। अब यहाँ पे 7 से भाग देंगे तो हो जाएगा सात त्रिक इक्कीस, यानी कितना बच जाएगा आपका, 5 दिन। यानी 5 दिन अगर हम गुरुवार से पीछे चले जाएं तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो चलिए 5 दिन पीछे चलते हैं, तो देखिएगा ध्यान से, अभी पीछे जाना है क्योंकि हम लोग क्या है 31 जुलाई को जाना है और 25 अगस्त को बताया गया था। अब यहाँ से देखिएगा ध्यान से, अब हमको 25 तारीख को कौन सा दिन बताया गया आपका, गुरुवार है, ठीक है। और अब इसी गुरुवार से आप पीछे जाइए तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, गुरुवार, इसके पहले हो जाएगा बुधवार, फिर हो जाएगा आपका मंगलवार, और यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका सोमवार, और 1 2 3 4 पांचवा दिन क्या हो जाएगा आपका, रविवार। तो यही प्रश्न में आपको बताना है, इसने पूछा है कि कौन सा दिन होगा, तो दोस्तों उस दिन रहा होगा रविवार। यानी आपसे प्रश्न समझ गए होंगे। प्रश्न ये ऐसे सिंपल हो गया, यदि किसी महीने में या किसी वर्ष में, ठीक है ना, 25 अगस्त को गुरुवार है तो 31 जुलाई को क्या रहा होगा। सेम पेपर का पैटर्न आपको मैंने ऐसे प्रश्न बहुत सारे प्रैक्टिस सेशन में कराए, कैलेंडर के प्रैक्टिस सेट में आप देखिएगा तो 31 जुलाई को आपको कौन सा दिन होगा, तो रविवार। तो इसका आंसर दोस्तों हो जाएगा रविवार यानी संडे। आइए इस सेशन के आखिरी प्रश्न पर चर्चा कर लेते हैं।
बेसिक देख लीजिएगा, मैं फिर से कह रहा हूँ जो चैप्टर्स मैंने आपको पढ़ा दिए हैं चैनल पर उसमें टाइम कम दे रहा हूँ, जो नहीं पढ़ाए उन प्रश्नों को आपको पूरा टाइम दिया जाता है, ठीक है। तो आप उनको ढूंढेंगे तो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा Reasoning में। आप कॉन्सेप्ट देखें, वहाँ से यूनिट्स देखें और अपनी तैयारी अच्छी बनाएं। कहा गया बच्चों की किसी कतार में, प्रश्न में कहा गया बच्चों की किसी कतार में कल्पना बाएं से, कल्पना बाएं से नौवें स्थान पर, नौवें स्थान पर है। स्पर्श दाएं, स्पर्श दाएं से तेरहवें स्थान पर है, स्थान पर है। जब ये दोनों आपस में, आपस में अपना स्थान अदल बदल कर लेते हैं, कर लेते हैं तो कल्पना, तो कल्पना बाएं से, बाएं से सत्रहवें स्थान पर आ जाती है। प्रश्न में पूछा क्या है, तो दाएं से स्पर्श किस स्थान पर होगा, तो बताना है आपको दाएं से स्पर्श का नया स्थान कर लीजिए, यहाँ पे नया स्थान बताना है, नया स्थान कितना होगा। लैंग्वेज थोड़ी सी प्रश्नों की अपने अनुसार बना लिया करिए। मैंने आपको रैंकिंग टेस्ट के प्रश्न ऐसे बहुत सारे कराए हैं। देखिए अभी आप short trick से पहले इसको समझ लीजिए, ठीक है। प्रश्न में है कुछ नहीं, एक तो मैंने आपको डायग्राम मेथड बताया था और यहाँ पे देखिए डायग्राम बनाना ही नहीं है। उसका रीज़न है पहले बाएं से नौवें पोजीशन पे थी कल्पना, अभी जब रिप्लेस हो गई फिर बाएं से क्या हो जाती है वो कल्पना बाएं से सत्रहवें स्थान पर हो जाती है। तो आप देखिए इम्प्रूवमेंट कितने का हुआ, संख्या बढ़ रही ना इसके बीच में, इसका मतलब बाएं से कल्पना कितने पे थी पहले, नाइन पे, अब नई पोजीशन में बाएं से कितने पे हो गई आपकी, सत्रह पे हो गई, तो बढ़ी कितना, ये आठ पोजीशन बढ़ गई ना। तो इसका मतलब यही सेम कंडीशन किसके साथ भी होगी, स्पर्श के साथ। स्पर्श का जो दिया हुआ था दाएं से कौन सा स्थान दिया था, तेरहवां। नई पोजीशन यानी स्पर्श के बारे में हम बात करें तो पहले तेरह था, नई पोजीशन अगर वो आठ बढ़ी है तो ये भी आठ बढ़ेगी क्योंकि स्थान रिप्लेस हुआ है, तो तेरह प्लस आठ क्या हो जाएगा, इक्कीस हो जाएगा। तो दोस्तों इसकी नई रैंक जो हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, दाएं से इक्कीसवें नंबर पर हो जाएगा। आइए अब एक दूसरा मेथड जो बेसिक है आप उसको भी देख लीजिएगा। हमने आपको ऐसे में बताया था डायग्राम मेथड, लेकिन यहाँ डायग्राम बनाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि टोटल संख्या पूछी नहीं गई आपसे, केवल नई रिप्लेस की वैल्यू पूछी जा रही है। कुछ इस तरीके से हमने आपको बताया था। ये होता आपका बायां और ये होता आपका दायां, ठीक है। यहाँ से क्या थी, कल्पना की पहली पोजीशन नौ थी और स्पर्श की पहले की पोजीशन कितनी थी आपकी, तेरह थी। दोनों ने आपस में स्थान बदला, ये यहाँ और यहाँ। नई पोजीशन जो कल्पना की हो जाती है यहाँ चली जाती है, तो नई पोजीशन इसकी कितनी हो जाती है, सत्रह। तो देखिएगा नौ से यहाँ आठ बढ़ी ना, तो सत्रह पोजीशन पे ये नई पोजीशन इसकी कल्पना की हो गई यहाँ से। अब भाई इसका स्पर्श का पूछा है दाएं से, अगर आठ ये बढ़ा है तो आठ ये भी तो बढ़ेगी, तो यहाँ स्पर्श कितना हो जाएगा, तेरह प्लस आठ जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, इक्कीसवीं पोजीशन हो जाएगी। तो ये है दोस्तों इस तरीके का प्रश्न लगाने के दो मेथड, आपको जो बेटर लगे आप उसको कर लीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू।